तो बनाते हैं holi वाली मिठाई जो है gujiya. और gujiya ना बहुत अलग अलग तरीक़ों से बनाई जाती है, लेकिन अब मैं इसको बिल्कुल सिंपल रखना चाहती हूँ, जैसे कि काफ़ी आसान हो बनाना। तो सबसे पहले कर लेते हैं तैयारी ड्राई फ्रूट्स की, क्योंकि यार ड्राई फ्रूट्स के बिना तो मिठाई अधूरी है। तो यहाँ मैंने वही सस्ता वाला चॉपर जो फ्री का था ना मेरे पास, वो <laughs> मैंने यहाँ पे ले लिया है। और उस पर मैंने अलग अलग जो ड्राई फ्रूट्स थे, जैसे कि काजू, बादाम, पिस्ता, ये सब ना ग्रेट कर लिया है। अब यहाँ पे क्या किया है ना, दूध लेने की बारी है, क्योंकि दूध जो है ना उससे हम बनाएंगे खोया, और खोए से यार क्या ही खोया क्या पाया। <laughs> तो, तो यहाँ पे मैंने खोया चढ़ा दिया है, मतलब दूध चढ़ा दिया है, उसे पकने दिया है जिसमें वो अच्छे से गाढ़ा हो जाए और वो खोया बन जाए। अब यहाँ डो लगा लेते हैं। तो मैंने सिर्फ और सिर्फ दो चीज़ें ली हैं, जो है मैदा और देसी घी। घी का ना टेस्ट मोवन में बहुत अच्छा आता है, भले तली ना जाए घी से, लेकिन अगर मोवन पड़ जाता है ना तो बस स्वाद ही स्वाद बन जाता है। अब जैसे ये अच्छा खासा मोवन इसमें सेट हो जाए, उसके बाद ही हम इसमें डालेंगे पानी। और पता है इसका बहुत ही ज़्यादा ना आपको लूज़ डो नहीं रखना है, आप ध्यान रखें, अदरवाइज़ ये बिल्कुल नहीं बन पाएंगी और एकदम ख़राब हो जाएंगी। तो यहाँ पे मैं इसको खूब टाइट टाइट डो लगा रही हूँ, जैसे हम समोसे का लगाते हैं, कचौड़ी का लगाते हैं, मतलब वो वाली कचौड़ी। और वैसे ही वाला आपने डो लगाने के बाद ना आप दूध को चलाते रहो, नहीं तो वो नीचे सेटल होके वो जल भी सकता है। लेकिन ये नॉन स्टिक है तो उसमें जलने वलने की कोई चीज़ है नहीं, लेकिन हाँ अगर लोहे की होती तो पक्का लग जाता दूध अब तक। तो यहाँ पे पकाते पकाते ये ऐसा हो गया है और फाइनली हमारा जो खोया है वो बन के तैयार हो गया है। बहुत बड़ी चीज़ हो गई यार। अब ड्राई फ्रूट्स को सौटे कर लेते हैं घी डाल के, जिसमें हल्का हल्का फ्लेवर जो है ना वो ड्राई फ्रूट्स में भी पहुंच जाए घी का। और उसके बाद मैंने यहाँ जितने ड्राई फ्रूट्स बनाए थे ना, काटे थे, वो सब डालने के बाद मैंने यहाँ पे डाला है नारियल का बुरादा, थोड़ी सी चिरौंजी जो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है, पता नहीं कैसा स्वाद होता है चिरौंजी का। और उसके बाद डाली है रेजिन्स, और फिर उसके बाद हमने डाल दिया है खोया जो हमने हाथ से तोड़ लिया है। और ये ना सब कुछ अच्छे से मिलाने के बाद मैंने पिसी हुई चीनी डाली है और उसके बाद थोड़ा सा इलायची का पाउडर। सब चीज़ें अच्छे से मिलाने के बाद हमारी फिलिंग बन के तैयार है। अब जो हमने डो लगाया था उसमें से लोई निकालेंगे और वही जो मेरे को बहुत ही बकवास लगा उसी में रख देंगे और उसके बाद इसमें देखेंगे तो ये लोई बन के अच्छे से नहीं निकल पाएगी, तो आपको इसको फिर से बेलना पड़ेगा। मतलब आप इसे यूज़ ही मत करना, आप डायरेक्टली इसको पतली पतली जो है ना लोई उसको बनाना, पूड़ी बेलना और उसके बाद इसके अंदर आप क्या करना, मावा भरना। अब आपके पास जो मशीन होती है जिससे हम ऐसा करते हैं ना, ये शेप देते हैं, कभी चम्मच के पीछे भी लगा हुआ आता है, बहुत टाइप की आती है, तो आप उसमें इसे रख कर थोड़ा बहुत जो मैदा होता है ना पानी में मिलाकर वो इसके चारों तरफ लगाना है आपको, मतलब पूरी इसकी बाउंड्री पे, और बस उसको दबा देना है और इसका निकाल लेना है। अब यहाँ पे ऐसे करते करते आपको बहुत सारी gujiya बना लेनी है और उसे ढक के रखनी है, क्योंकि पता है gujiya सूख जाती है। तो उसके बाद आप यहाँ पे बिल्कुल मीडियम हॉट ऑयल लेना है और उसके बाद सारी gujiya उसमें डाल देनी है और तल के क्रिस्पी क्रिस्पी gujiya जो है ना वो निकाल लेनी है। तो फाइनली यहाँ पे मेरी gujiya बन के तैयार हो गई है। फाइनली इतना लंबा टास्क है यार, खाओ पियो मज़े करो और खुश रहो। मैं तो चली खाने।